स्वागत है साथियों आप सभी का आपके अपने प्यारे channel PARIKSHA NIKETAN a unique journey of destination में। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग का ssc mts 2022 के एग्ज़ाम चल रहे हैं और इस बार आपकी हवलदार की पोस्ट भी उसमें है। और उसी सीरीज़ में जो हमने आपको पहले एक वीडियो डाल रखे हैं वन वर्ड SUBTITUTION की, ये बहुत ही ऐसे वन वर्ड SUBTITUTION हैं जो कि आपके लगातार एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। और पिछले कुछ दिनों से जो शिफ्ट में, अ, आपके वन वर्ड SUBTITUTION पूछे गए हैं, जो हमने केवल आपको 25 कराए थे, उनमें 3 से 4 जो वन वर्ड SUBTITUTION है वो इन्हीं में से आपके आए हैं। तो आगे ये कुछ ही हम सिलेक्टेड वन वर्ड SUBTITUTION करा रहे हैं आपको इसी सीरीज़ में कि रिवीजन भी हमारा होता चले। तो आज भी हम ऐसी 25 वन वर्ड SUBTITUTION लेकर आए हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे। और बहुत ही जल्द आपको क्या करना है, वीडियो को देखने के बाद तुरंत डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ पे इस जो आप आज देखेंगे इसको लगाने की एक लिंक दी गई है, वहाँ पर जाकर के आप इस टेस्ट को अटेम्प्ट भी कर सकते हैं। चलिए तो बढ़ते हैं। आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है, placing a thing beside another, मतलब कि एक वस्तु के पास में जब कोई दूसरी वस्तु रख देते हैं उसको क्या कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे साफ साफ आप देख पा रहे हैं इसको कहा जाता है जक्स्टापोज। क्या कहते हैं, जक्स्टापोज। ठीक, तो जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option C. Okay, option C हमारा करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। Expert in the scientific study of birds, यानी कि एक ऐसा एक्सपर्ट जो बर्ड्स के बारे में बता सकता है उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है ऑर्निथोलॉजिस्ट। तो हमारा जो ऑप्शन सी है, यानी कि बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। Building in which dead bodies are kept for a time, और हमारे पास इसके चार ऑप्शन दिए गए हैं, मॉर्टुअरी, मोनेस्टरी, सैनिटोरियम या क्राई-, अ, क्रीमेटोरियम। तो यानी कहने का इसका मतलब क्या है, एक ऐसी बिल्डिंग जहाँ पे जब किसी इंसान की डेथ हो जाती है तो कुछ समय के लिए उसको रखा जाता है, तो उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है मॉर्टुअरी। तो यानी जो ऑप्शन हमारा फर्स्ट है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। One who believes that gaining pleasure is the most important thing in life, और इसके लिए हमारे पास चार ऑप्शन है, हेडोनिस्ट, पैसिमिस्ट, मिसएंथ्रोप या फिलिस्टीन। यानी कि वो एक ऐसा इंसान जो केवल ये चाहता है कि जीवन में केवल और केवल प्लेजर होना चाहिए, ठीक है, आ, ऐश और आराम होने चाहिए, और इस प्रकार की जो इंसान सोच रखता है उसको कहा जाता है हेडोनिस्ट। यानी कि जो ऑप्शन 1 है हमारा वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन 1। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। One who breaks the established tradition and image, उसको क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन है फैटलिस्ट, दूसरा ऑप्शन है फैनेटिक, तीसरा ऑप्शन है इकोनोक्लास्ट और फोर्थ ऑप्शन है फिलोगेनिस्ट। ठीक है, तो ऐसा इंसान one who breaks the established traditions and image, यानी कि जो रीति रिवाज हमारे, अ, पहले से हैं उनको तोड़ने का जो काम करता है उस इंसान को क्या कहा जाता है? तो आप लोग उसका करेक्ट आंसर दें जल्दी से। उसको कहा जाता है इकोनोक्लास्ट, यानी कि ऑप्शन 3 हमारा बिल्कुल सही है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ। Property handed down after the death of a person, यानी कि जब किसी इंसान की डेथ हो जाती है, जैसे किसी घर में जो बुजुर्ग लोग होते हैं उनकी डेथ हो जाती है, तो जो पूरी प्रॉपर्टी होती है वो अगले जो पीढ़ी होती है उसको ट्रांसफ़र कर दी जाती है। जब उसकी डेथ हो जाती है तो वो पूरी, अ, जो वो प्रॉपर्टी है वो उसके बाद की पीढ़ी को ट्रांसफ़र कर दी जाती है। तो property handed down after the death of a person, उसको क्या कहा जाता है?
उसको कहा जाता है इनहेरिटेंस, यानी कि हमको जो विरासत में मिल रहा है। तो ऑप्शन जो हमारा फोर है वो सही हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। General view of a person's character, उसको क्या कहते हैं? बायोग्राफी कहते हैं, प्रोफाइल कहते हैं, इंट्रोडक्शन कहते हैं या स्केच कहते हैं। तो जनरल व्यू, नॉर्मल तरीके से वो इंसान कौन है, क्या है, उसके पेरेंट्स कौन है, उसके बारे में जो जनरल सी जानकारी होती है वो किसी इंसान की केवल हम प्रोफाइल देखकर ही बता सकते हैं। तो ऑप्शन जो हमारा सेकंड है वो सही हो जाएगा। और अगर उसकी पूरी लाइफ के बारे में बात करेंगे तो उसको बायोग्राफी कह देंगे, और अगर उससे बातचीत करके हम ये चीज़ पता करेंगे तो उसको इंट्रोडक्शन कह देंगे, और इसकी ड्राइंग बनी होगी तो उसको स्केच कहेंगे। लेकिन इसमें पूछा गया general view of a person's character, किसी इंसान के बारे में जो, अ, कि उसके करेक्टर के बारे में जानने के लिए वो क्या है, कैसा क्या करता है, उसके लिए केवल उसकी प्रोफाइल ही काफ़ी है और उसी को प्रोफाइल कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, वाइल्ड एंड नॉइजी डिसऑर्डर, क्या कहते हैं उसको? एजिटेशन, रिवॉल्यूशन, पेंडेमोनियम या फिर स्टेट। मतलब तूफानी कह सकते हैं, तूफानी और शोर भरा माहौल इस तरीके का जो बनता है तो that situation is called pandemonium. तो जो ऑप्शन हमारा थर्ड है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन है, the first public speech delivered by a person, उसको क्या कहा जाता है? चार ऑप्शन है, maiden speech, inaugural speech, trial speech या फिर मैराथन स्पीच। तो जब भी जैसे आपने एक मेडन वर्ड काफ़ी सुना होगा, जब कोई क्रिकेट खेलते हैं और किसी एक ओवर में जब एक भी रन नहीं ले पाता है क्रिकेटर हमारा बैट्समैन, तो उसको मेडन ओवर कहा जाता है। तो यहाँ पे कहा गया है द फर्स्ट पब्लिक स्पीच, यानी कि आप स्टेज पर जाकर के पहली बार स्पीच दे रहे हैं तो उसको कहा जाएगा मेडन स्पीच। तो ऑप्शन जो वन है हमारा करेक्ट आ जाए, हो जाएगा। ठीक है, इन क्वेश्चन को जरूर आप देखिए और देखने के बाद अटैम्प्ट जरूर कीजिएगा एक बार कि कितने क्वेश्चन आपने सही किए हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दी गई है अटैम्प्ट करने की। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा, one who does not follow the usual rules of social life. समाज ने जो नीति नियम और जो कानून बनाए हैं उनको फॉलो नहीं करने वाले इंसान को क्या कहा जाता है? ठीक है, जैसे कि, अ, समाज के जो नीति नियम होते हैं कि कपड़े किस प्रकार के ढंग, ढंग के पहनने चाहिए, क्या पहनना चाहिए, क्या नहीं पहनना, जो इन चीज़ों को फॉलो बिल्कुल नहीं करता है। जैसे गवर्नमेंट का रूल है कि हमें हमेशा अपनी सड़क के बाईं ओर चलना चाहिए, लेकिन बहुत सारे लोग उनको फॉलो नहीं करते हैं। तो जो सोशल लाइफ के जो रूल्स हैं हमारे, जिनको फॉलो नहीं करते, उस इंसान को कहा जाता है बोहेमिया। क्या कहा जाता है? बोहेमिया। तो जो ऑप्शन वन है वो सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन है हमारा, able to use the left hand and right hand equally. एक ऐसा इंसान जो अपने दोनों हाथों को बहुत ही अच्छी तरीके से यूज कर सकता है उसको कहा जाता है एम्बीडेक्स्ट्रोस। क्या कहते हैं भैया? एम्बीडेक्स्ट्रोस। तो जो दोनों हाथों को अपने सही तरीके से दोनों हाथों से लिख सकता है, दोनों हाथों से ड्राइंग कर सकता है, ठीक है, उसको कहा जाएगा एम्बीडेक्स्ट्रोस। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, वन हु हेट्स वुमेन। एक ऐसा इंसान जो महिलाओं से नफरत करता है उसको क्या कहा जाता है? चार ऑप्शन है इसके लिए, फिलेंथ्रोपिस्ट, एसेटिक, मिसोगैनिक, मेगामिस्ट या माइसोगाइनिस्ट। तो आपको पता होगा जो गायनी जो रूट वर्ड होता है वो किसके लिए आता है? फीमेल के लिए आता है। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं जो गायनी रूट वर्ड होता है ये फीमेल के लिए आता है। और जहाँ पर आपको दिख जाए, और माइसो का मतलब होता है नेगेटिव सेंस में, यानी कि हेट्स के सेंस में आता है। तो जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन फोर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ।
A system of naming things, यानी कि चीज़ों के नामकरण की जो पूरा सिस्टम होता है उसको क्या कहा जाता है, कि कौन सी चीज़ का नाम क्या होगा, कौन सी चीज़ का नाम क्या होगा। तो this culture is known as, this system is known as nomenclature. क्या कहा जाएगा उसको? नॉमेनिक्लेचर कहा जाएगा। चीज़ों के नामकरण की जो प्रक्रिया होती है उसको नॉमेनिक्लेचर कहा जाता है। तो ऑप्शन जो फोर है हमारा वो सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। A raised passage away in a building, कोई जो आपका छत होती है, छत पर जो रास्ता बना होता है टहलने के लिए, ठीक है, उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है वॉक अवे। क्या कहा जाता है? वॉक अवे। तो जो ऑप्शन वन है वो सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है हमारा, a cure of all disease. हाँ, ये बढ़िया क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया, I think सभी को आता भी होगा। क्योर फॉर ऑल डिजीज, सभी बीमारियों की एक दवा, उसको बोलते हैं रामबाण। अपनी भाषा में क्या कहा जाता है इसको? इसको रामबाण कहा जाता है। ठीक है, ये शायद पेन आपको सही ना दिख रहा हो, जस्ट मिनट, हम्म, ठीक है, चलिए, तो इसको क्या कहा जाता है? रामबाण। और रामबाण को एक हिंदी में कहते हैं पैनाशिया। तो जो ऑप्शन जो सेकंड हमारा वो सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, question number sixteen, a child born after the death of the father. एक ऐसा सन या एक ऐसा बच्चा जिसकी जो डेथ, जिसका जो जन्म हुआ है उसके पिता की मरने के बाद हुआ है, तो उसको क्या कहा जाएगा? ऑर्फन, अनाथ कहा जाएगा, या फिर डेप्राइव्ड चाइल्ड कहा जाएगा, या वेव कहा जाएगा, या पोस्ट ह्यूमस चाइल्ड कहा जाएगा। तो after the death of father अगर किसी बच्चे का जन्म होता है उसको कहा जाता है पोस्ट ह्यूमस चाइल्ड, यानी कि जो ऑप्शन फोर है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे बढ़ते हैं। Failing to discharge one's duty, किसी को जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है और वो सही से उसको नहीं निभा पा रहा है, ठीक है, उसको, उस सिचुएशन को क्या कहा जाएगा? बताओ जल्दी से। क्या लिखा हुआ है? साफ साफ आपके सामने लिखा हुआ है, failing to discharge one's duty, उसको क्या कहा जाएगा? इसको कहा जाता है डेरिलिक्शन। तो ऑप्शन जो सेकंड है हमारा वो सही हो जाएगा। अगर कोई इंसान को जो ड्यूटी दी गई है और उसको करने में वो असमर्थ है, यानी कि अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को सही से नहीं निभा पा रहा है, तो that is known as dereliction. Okay, question number eighteen, a movement of part of the body express an idea of feeling, यानी कि केवल हम हाथों के या जो सिंबल्स होते हैं या अपने बॉडी टेक्सचर के द्वारा ये बता दें कि कोई चीज़ क्या हम कहना चाह रहे हैं। जैसे अगर हमको शांत रहना है तो हम गेस्चर बना लेते हैं, अपने मुँह पर ऐसे फिंगर लगा लेते हैं। तो हाथों की ये गेस्चर्स दिख रहे हैं आपको, इनके माध्यम से किसी चीज़ को या मूवमेंट के माध्यम से, बॉडी एक्सप्रेशन के माध्यम से अपने आइडियाज या अपनी फीलिंग को जो दूसरे इंसान के सामने हम बता सकते हैं, इसको कहा जाता है गेस्चर। क्या कहा जाता है? गेस्चर कहा जाता है। तो ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, a person who is physically dependent on a substance, एक ऐसा इंसान जो पूरी तरीके से किसी सब्सटेंस पर निर्भर है या डिपेंडेंट है, मतलब अगर वो चीज़ उसको नहीं मिल रही है तो वो क्या करेगा, रह नहीं पाएगा, हो सकता पागल हो जाए, हो सकता उसका दिमाग काम नहीं करे, हो सकता उसकी डेथ भी हो जाए। तो जो क्योंकि वो पूरी तरीके से फिजिकली डिपेंड हो चुका है उस सब्सटेंस पे और उसको कहते हैं ये उसका आदी हो गया है या उसका एडिक्ट हो गया है या उसको एडिक्शन हो गया है।
तो जो ऑप्शन फोर है हमारा एडिक्ट वर्ड, ये बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। ये आप देख भी पा रहे हैं एडिक्शन, किसी चीज़ पर physically dependent addiction. Question number twenty है, a legal agreement by which a person borrows money from a bank usually to buy a house, यानी घर को खरीदने के लिए जब आप बैंक से लोन लेते हैं तो कहते हैं ना घर का, घर के लिए लोन ले रहे हैं, तो उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है मॉर्टगेज। क्या कहा जाता है? मॉर्टगेज। तो mortgage is a type of loan which is used या which is taken by bank for the home renting, या आपको घर बनवाना है उसके लिए आप जो लोन लेते हैं बैंक से उसको कहा जाता है मॉर्टगेज। ओके दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर हमारा ट्वेंटी वन है। One who has narrow and prejudiced religious views, एक ऐसा इंसान जिसके जो व्यूज़ हैं वो बहुत ही कैसे हैं, संकीर्ण हैं या बहुत ही छोटे हैं, जो बात बात पर धर्म के नाम पर क्या होता है, भड़क जाता है, उस इंसान को क्या कहा जाता है? तो जल्दी से बताइए, उसको कहा जाता है बाइगॉट। क्या कहा जाता है? बाइगॉट कहा जाता है। एक ऐसा इंसान जो धर्म के नाम पर छोटी छोटी सी बातों पर झगड़ झगड़ने लगता है उसको बाइगॉट कहते हैं, कट्टर भी कहते हैं इसको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, capable of being inter, interpreted in two ways, इसको कहेंगे कंफ्यूजिंग कहेंगे, अनक्लियर कहेंगे, एम्बिगुअस कहेंगे या फिर एम्बिएंट कहेंगे। Capable of being interpreted in two ways, यानी दो रास्ते जब आपके सामने हों और दोनों रास्तों में आप सही से डिसीजन लेने की क्षमता रखते हो तो उसको क्या कहा जाएगा? जल्दी से बताइए, आपके पास पाँच सेकंड का समय है। तो ऐसी सिचुएशन जब किसी के सामने आ जाए, बीइंग इंटरप्रेटेड, दो चीज़ों में फंस जाए वो आपका, ठीक है, लेकिन उसके बाद भी कैपेबल है, तो उसको कहा जाता है एम्बिजियस। क्या कहा जाता है? एम्बिजियस, यानी दोनों ही सिचुएशन से, समस्याओं से उसको निपटने आता है, तो that is called ambiguous. Okay, चलिए बढ़ते हैं question number twenty three, a person who है लव्स मैनकाइंड, एक ऐसा इंसान जो क्या करता है, मानवता को या मानव को पसंद करता है, उसको क्या कहा जाता है? जल्दी बताइए, क्या कहते हैं उसको? उसको कहा जाता है फिलैंथ्रोपिस्ट, यानी कि जो ऑप्शन थर्ड है हमारा वो बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की तरफ। To confirm with the help of evidence, यानी कि कोई चीज़ है उसको किसकी सहायता से, एविडेंस जो सबूत होते हैं उनकी सहायता से कंफर्म करना ही क्या कहलाता है। यहाँ पे चार ऑप्शन है, पहला है कॉरोबरेट, दूसरा है इम्प्लीकेट, तीसरा है डिजाइग्नेट और चौथा है आपका एक्सट्रिकेट। तो जल्दी से बताइए क्या कहते हैं उसको? उसको कहा जाता है कॉरोबरेट। तो यानी जो ऑप्शन वन है हमारा वो बिल्कुल सही हो जाएगा। एविडेंस की हेल्प से किसी चीज़ को जस्टिफाई करना या वेरीफाई करना, it is called corroborate. Question number twenty five है, the action of looking within और इनटू वंस ओन माइंड, अपने ही मस्तिष्क में या अपने ही जो आपने एक्शन किया है उसके बारे में खुद ही सोचना कि क्या हमने जो किया है वो सही किया है, जो हमने दूसरों के साथ किया है क्या वो गलत किया है। तो अपने ही जो आपने एक्शंस लिए हैं, जो आपने किसी और के लिए किया है, उनके द्वारा अपने आप में ही सोचना, उसको क्या कहा जाता है? उन उसको कहा जाता है इंट्रोस्पेक्शन। मतलब आप अपने अंदर झांक कर देख रहे हैं कि मेरे द्वारा जो किया गया है वो सही है या गलत है, तो इट इज़ कॉल्ड इंट्रोस्पेक्शन. ठीक है दोस्तों, तो जल्दी से जाइए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, जो आपने 25 क्वेश्चन पढ़े हैं इन्हीं 25 क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए और देखिए आपका स्कोर कितना आ रहा है, और कमेंट बॉक्स में जरूर उसको बताएं आपका स्कोर कितना आ रहा है। और ऐसे ही कुछ क्वेश्चंस आपके लगातार MTS के एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, तो तैयारी करते रहिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.